नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
इस बीमारी से पॉजिटिव अमिताभ बच्चन की सेहत पर नानावती हॉस्पिटल का बयान आया सामने। जी हां, इस बीमारी से पीड़ित बॉलीवुड एक्टर अमिताभ बच्चन की सेहत को लेकर मुंबई के अस्पताल ने जानकारी दी है। नानावती सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के पीआरओ ने कहा कि अमिताभ बच्चन हल्के लक्षणों के साथ स्थिर हैं और वर्तमान में अस्पताल की आइसोलेशन यूनिट में भर्ती हैं। अभिनेता अमिताभ बच्चन और उनके पुत्र अभिषेक बच्चन इस बीमारी से पॉजिटिव पाए गए थे। उन्होंने खुद ट्विटर पर अपने बारे में यह जानकारी दी थी। वे मुंबई के नानावती सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में भर्ती हैं। अमिताभ बच्चन ने शनिवार को ट्विटर पर लिखा था कि मुझमें जांच में इस बीमारी की पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है। अस्पताल में भर्ती हो गया हूं। अस्पताल अधिकारियों को सूचना दे रहा है। परिजनों और स्टाफ की भी जांच करा ली गई है, उनकी रिपोर्ट का इंतजार है। उन्होंने यह भी लिखा कि पिछले 10 दिन से मेरे संपर्क में आने वाले लोगों से भी अनुरोध है कि वो भी अपनी जांच करा लें। महाराष्ट्र सरकार का बड़ा फैसला, गणेश उत्सव में चार फुट से बड़ी प्रतिमा पर रोक, जारी हुई गाइडलाइन। जी हां, महाराष्ट्र में गणेश महोत्सव काफ़ी धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है, लेकिन इस बार महाराष्ट्र में गणेश महोत्सव के त्यौहार पर इस बीमारी की नज़र पड़ गई है, जिसके मद्देनज़र इस पर काफ़ी साधारण तरीके से मनाया जाएगा। दरअसल महाराष्ट्र सरकार की तरफ से एक गाइडलाइन जारी की गई है। सरकार द्वारा जारी किए गए इस गाइडलाइन के अनुसार पंडालों में चार फुट से ऊंची प्रतिमा गणेश जी की नहीं लगाई जा सकती। इसके साथ ही सरकार की तरफ से कहा गया है कि घर के लिए गणेश प्रतिमा अधिकतम दो फुट की होनी चाहिए। इस बीमारी के चलते लोगों से अपील की गई है कि घर पर ही लोग गणेश उत्सव की पूजा करें। वहीं अगर किसी को प्रतिमा खरीदनी है तो पर्यावरण के अनुकूल मिट्टी की मूर्तियों को प्राथमिकता दें। राज्य सरकार की तरफ से जारी गाइडलाइन में कहा गया है कि इस बीमारी के चलते लोग इस बार घर के अंदर ही गणेश महोत्सव का आयोजन और घर के अंदर ही विसर्जन करने की कोशिश करें। अगर ऐसा नहीं हो पा रहे हैं तो नज़दीकी कृत्रिम तालाब में विसर्जन करें। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने की हर सर हेलमेट अभियान की शुरुआत, युवाओं को दिया यह महत्वपूर्ण संदेश। जी हां, दो पहिया वाहन चलाते समय सुरक्षा के लिहाज से हेलमेट पहनना कितना ज़रूरी है, इसकी अहमियत समझाने के लिए हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने करनाल में हर सर हेलमेट अभियान की शुरुआत की।
इस अभियान की शुरुआत के साथ ही सीएम खट्टर ने करीब 100 छात्रों को हेलमेट फ्री में वितरित किए। इस दौरान उनके हाथ में भी हेलमेट नजर आया और कार्यक्रम में मौजूद लोगों को उन्होंने हेलमेट की अहमियत बताई। मुख्यमंत्री ने अपने सिर पर हेलमेट पहनकर युवाओं को महत्वपूर्ण संदेश देते हुए बताया कि हेलमेट पहनना कितना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि छात्रों को रोड सेफ्टी और रेगुलेशन पर बुनियादी प्रशिक्षण के साथ 18 साल की उम्र में कॉलेज से स्नातक होने के दौरान एक लर्नर लाइसेंस मिलेगा। सड़क हादसों का आंकड़ा बताते हुए उन्होंने कहा कि राज्य में रोजाना तेरह लोग सड़क हादसे के शिकार होते हैं, जबकि हर साल साढ़े चार लाख लोग हादसों का शिकार होते हैं। इसलिए हर किसी को वाहन चलाते समय रोड सेफ्टी नियमों का पालन करना चाहिए। राजस्थान सरकार ने पड़ोसी राज्यों से आवागमन किया नियंत्रित, बाहर जाने के लिए लेना होगा पास। जी हां, इस बढ़ती बीमारी के बढ़ते हुए मामलों से चिंतित राजस्थान सरकार ने पड़ोसी राज्यों से लोगों के आवागमन को नियंत्रित करने का फैसला किया है। इस नई व्यवस्था के तहत राज्य से बाहर जाने वाले लोगों को जिला कलेक्टर सहित अन्य सक्षम अधिकारियों से पास लेना होगा। गृह विभाग द्वारा जारी आदेश के अनुसार बीते कुछ दिनों से राज्य में इस बीमारी के पॉजिटिव लोगों की संख्या में अप्रत्याशित वृद्धि हुई है। राज्य सरकार के ध्यान में लाया गया कि इसकी एक प्रमुख वजह राज्य की सीमाओं पर लोगों की निर्बाध आवाजाही है। इसी को देखते हुए राज्य सरकार ने लोगों के अंतर्राज्यीय आवागमन को नियंत्रित करने का फैसला किया। इसके तहत पड़ोसी राज्यों से लगती हुई सीमाओं पर चेक पोस्ट स्थापित किए जाएंगे। केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान ने दिया सीएम योगी को सुझाव, कहा उत्तर प्रदेश में दो बच्चे वाले ही लड़ पाएं पंचायत चुनाव। जी हां, विश्व जनसंख्या दिवस पर केंद्रीय मत्स्य पालन पशुपालन राज्य मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर जनसंख्या नियंत्रण की दिशा में कदम उठाने की मांग की है। उन्होंने उत्तराखंड की तर्ज पर राज्य में भी ऐसी व्यवस्था करने की मांग की है जिसमें दो से अधिक बच्चे वाले चुनाव न लड़ पाएं। केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान ने विश्व जनसंख्या दिवस पर लिखे पत्र में कहा कि उत्तर प्रदेश में बढ़ते हुई जनसंख्या एक गंभीर समस्या है, जिसके कारण प्रदेशवासियों को प्रदेश की नीतियों, योजनाओं और संसाधनों का लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है। उन्होंने कहा कि इस बात की आवश्यकता है कि हम प्रदेशवासियों को जनसंख्या नियंत्रण के लिए जागरूक करें, उन्हें प्रोत्साहित करें, जिससे आगामी पंचायत चुनाव में उत्तराखंड राज्य की भांति दो से अधिक बच्चे होने की स्थिति में किसी को भी चुनाव लड़ने का अधिकार न मिले। मेरा आग्रह है कि विश्व जनसंख्या दिवस के अवसर पर हमारा प्रदेश आपके नेतृत्व में जनसंख्या नियंत्रण अभियान आरंभ करने पर विचार करे।